नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। बिहार में प्रतिभाओं की कमी नहीं है, हालांकि सिस्टम की लाचारी और आ, कुछ खामियों के कारण यहाँ की प्रतिभाएं जो है दब जाती हैं, लेकिन समय-समय पर ऐसी कहानियां सामने निकल कर आई हैं जो आपको मोटिवेट करती हैं और आपका उत्साह भी बढ़ाती हैं। ऐसे में इन दिनों खगड़िया के शुभम काफ़ी चर्चा में हैं और चर्चा में रहे भी क्यों ना। इस जिस कंपनी में उनको ऑफर किया है उस कंपनी में लोग आ, काम करने के लिए तरसते हैं। आपको बता दें कि शुभम को 80 लाख के पैकेज पर google ने ऑफर किया है जॉब। जी हाँ, शुभम खगड़िया के हैं और उनकी प्रतिभा को देखते हुए, उनकी मेहनत को देखते हुए google ने उनको जो है 80 लाख के पैकेज पर जॉब ऑफर किया है। आपको बता दें कि शुभम IIT बिहटा के थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं और वो काफ़ी मध्यवर्गीय परिवार से ताल्लुक रखते हैं। इसके साथ साथ ही अगर उनकी जो वर्तमान की बात करें तो उन्होंने इस जॉब को जो है एक्सेप्ट कर लिया है और आगे जो है वो सिविल सर्विसेज की तैयारी भी करेंगे। आपको बता दें कि शुभम कुमार जो हैं वो सिविल सर्विसेज में अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं, उस फील्ड में अपनी जो है आगे की लक्ष्य को तय करना चाहते हैं। इसके बावजूद भी उन्होंने 80 लाख के पैकेज पर दिए गए ऑफर जो कि google के द्वारा दिया गया है जॉब, उसको एक्सेप्ट कर लिया है। इसके साथ ही उनका ये भी कहना है कि वो आगे सिविल सर्विसेज की तैयारियों में जुटे रहेंगे। चलिए आपको इस कहानी की विस्तार से जानकारी देते हैं कि क्या कुछ शुभम का कहना है और किस तरह उनका जीवन का सफर अब तक का रहा है। आपको बता दें कि IIT बिहटा में थर्ड ईयर के छात्र शुभम ने बिहार का नाम एक बार फिर से रोशन कर दिया है। शुभम को कैंपस सिलेक्शन में google ने 80 लाख रुपए सालाना का पैकेज दिया है। शुभम बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय सतीश प्रसाद सिंह के भाई धीरधर प्रसाद के पोते हैं। उनके पिता सुशील कुशवाहा पॉलिटिशियन और बिल्डर हैं। शुभम की मां सीमा सिंह गृहिणी है। वहीं शुभम का परिवार मूल रूप से खगड़िया के पसराहा का रहने वाला है। फिलहाल सभी लोग पटना में रहते हैं। शुभम बताते हैं कि एक समय ऐसा था कि परिवार में आर्थिक तंगी थी, एक एक रुपए के लिए सोचना पड़ता था। तमाम मुश्किलों के बावजूद माता पिता ने इनको इसका एहसास नहीं होने दिया। शुभम अपने माता पिता को अपना आदर्श मानते हैं। उनकी 10वीं तक की पढ़ाई खगोल डीएवी पब्लिक स्कूल में हुई है। इसके बाद दानापुर के पार्क माउंट पब्लिक स्कूल में उन्होंने 12वीं किया है। और शुभम ने इस कहानी के साथ ये भी बताया कि वो आगे जो है सिविल सर्विसेज की ओर रुख करना चाहते हैं। उनका लक्ष्य जो है पहले से तय है कि वो सिविल सर्विसेज की तैयारी करेंगे और उस एग्जाम को, UPSC के एग्जाम को क्रैक करना है। इसके साथ ही उन्होंने अपने आदर्श के तौर पर अपने माता-पिता का नाम लिया। ये काफ़ी गर्व का गर्व की बात है जब एक युवा जो है, एक छात्र जो है वो अपने सफलता की जो सारी जिम्मेदारियां हैं, सारी बातें जो है अपने माता पिता से जोड़कर देखता है, तो उसके आदर्श और उसके विचारों की व्याख्या करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आज हम इस समाज में जहां जी रहे हैं वहां बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जो अपने माता पिता को कुछ भी नहीं मानते। ऐसे में बिहार के शुभम ने साफ तौर पर कहा कि उनके माता पिता ही उनके जीवन का आदर्श है और उन्हीं से उनको आगे कुछ करने की, मेहनत करने की, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की प्रतिभा मिलती है। आपको बता दें कि शुभम ने बताया कि वे google ज्वाइन करने के साथ सिविल सेवा की तैयारी भी करेंगे। उन्होंने कहा है कि वो आईएएस बनकर देश के लिए कुछ करना चाहते हैं। शुभम को google में ढाई महीने का इंटर्नशिप करना है, इसके बाद वो रेगुलर हो जाएंगे। शुभम ने कहा है कि उनकी पढ़ाई में माता ने हमेशा सहयोग किया है। पढ़ाई के दौरान जब वे थकावट महसूस करते थे तो उनकी मां सर को सहलाकर उनको आराम दिलाती थी। शुभम बताते हैं कि अगर आपकी सोच मजबूत है तो किसी भी लक्ष्य को पाने में काफी आसानी हो जाती है। वे बिहार के युवाओं को कड़ी मेहनत करने की सलाह भी देते हैं। शुभम की सफलता को लेकर खगड़िया जिले वासियों ने भी उनको बधाई दी है। आपको बता दें कि अब इससे पहले भी हमने कई ऐसी मोटिवेशनल कहानियां बताई हैं। इससे पहले मैंने आपको एक मोटिवेशनल कहानी खगड़िया से जुड़ी ही बताई थी कि किस तरह पान बेचने वाले के बच्चे जो हैं वो बीडीओ बन जाते हैं और किस तरह उनका गांव में स्वागत होता है। उनकी कड़ी मेहनत, उनकी लगन और ईमानदारी से की गई पढ़ाई जो है उनके लक्ष्य तक उनको पहुंचाती है। ऐसे में आपसे हमारा अनुरोध है कि अगर आप भी किसी परीक्षा की तैयारी करते हैं और उसमें सफल नहीं होते हैं तो आप हताश ना हो, ईमानदारी और मेहनत से काम करते रहें। एक ना एक दिन आपको जरूर सफलता प्राप्त होगी और लोग आप पर गर्व महसूस करेंगे। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम बड़ी, बड़ी और छोटी खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।